हेलो साथियों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है एक नई वीडियो में। वीडियो नंबर 68 अनुपात पढ़ रहे हैं आप। पिछली क्लास में आपने काफ़ी चीज़ें पढ़ लिया था और आज उसके आगे बढ़ेंगे। ये सारी चीज़ें आप पीछे की क्लास में देख चुके हैं अनुपात के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। अगर नहीं देखे हैं तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो को रोक करके आगे बढ़ते हैं, टाइम ना खराब करते हुए। अनुपात के कॉन्सेप्ट वाली चीज़ें मैं पीछे के वीडियो में कर दिया हूँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर इसके पीछे वाला वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगा, उसको देखना। चलिए, कल एक सवाल इसमें का किया था मैंने कि एक रुपया और अस्सी पैसे में अनुपात निकालेंगे तो पाँच चार आएगा, कैसे आएगा वो मैं बता दिया था। आज दूसरा वाला हल करेंगे। क्या है? दो रुपया और पचास पैसे में अनुपात कैसे करते हैं जानते हो? बताता हूँ। देखो, पहली बात तो एक ही राशि में होना चाहिए, यानी जो दो रुपया है उसको हम दो सौ पैसा में चेंज कर लेंगे और ये पचास पैसा, इतना तो आप सभी जानते हो। एक रुपया में सौ पैसा होता है, सबको पता है, है ना। इसके पहले मैंने कन्वर्जन वाला आपको बताया था, बताया था। अगर नहीं आप समझ पा रहे हो तो कोई बात नहीं है, मैं फिर से बता देता हूँ, है ना। आओ देखो, समझो यहाँ पे, ये ठीक है, डन। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, ये 200 है, ये 50 है, हमें इन्हें क्या करना है, अनुपात में बदलना है। ऐसे इनका दोनों का एच सी एफ लेके डिवाइड कर देंगे, वही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। इनका एच सी एफ पचास आएगा, पचास एक कम पचास, पचास चौका दो सौ होता है, तो फोर रेशियो वन यानी चार और एक का क्या आएगा, अनुपात आएगा। समझ में आया? किसी को कोई परेशानी नहीं ना आया ना समझ में? याद रहे कि दोनों एक ही मात्रक में होनी चाहिए राशियां। अगर इसको हम ऐसे लिख देते दो और पचास, दो पचास ऐसे लिख देते, इनको हल करते एक और पच्चीस आ जाता, ये गलत था, ये बिल्कुल गलत था। एक अनुपात पच्चीस नहीं होगा, क्योंकि वो दो और पचास पॉसिबल ही नहीं है, वो रुपया में है, वो पैसा में है। एक समान होना चाहिए तब आप इनका अनुपात कर सकते हो। बात समझ पा रहे हो ना मेरी सभी लोग? हम्म, चलो भैया आगे बढ़ूं। देखो लिखने की कोई जरूरत ही नहीं है, सिर्फ समझते चलिए बस। अगला देखिए क्या है, पांच रुपया और तीन सौ पैसा। क्या है, तीन सौ पैसा। इसमें क्या करना है, पांच रुपया मतलब पांच सौ पैसा है ना, और तीन सौ पैसा मतलब ये हो गया तीन सौ। सभी समझ पा रहे हो ना? इनको हल करेंगे, दो जीरो से दो जीरो आप निपटा दोगे तो क्या बचेगा, पांच और तीन। क्या बचेगा, पांच और तीन। तो ये क्या हो गया, इनमें अनुपात पांच तीन का अनुपात हो गया। कोई डाउट ना किसी को, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया समझ में आ रहा है।
पाँच सौ और हो गया तीन सौ। कितना आसान है ना। ये बाकी का दो आप लोग करेंगे और मुझे बताएँगे। एक दशमलव वाला है, इसको भी कर लेना। बिल्कुल तरीका सेम होगा, मैं बता दूँ कहो तो। एक रुपया ये बनेगा एक सौ सत्तर पैसा, ठीक है? वन पॉइंट सेवन था ना? एक सौ सत्तर पैसा बनेगा, वो तीस पैसा है। सरल करके मुझे बताना, सरल करके। चलो अगला। कह रहा है कि तीन सौ रुपए के सालू को सालू तथा रेसू में बांटा गया, जिनमें से क्रमशः एक सौ चालीस रुपया और एक सौ साठ रुपया इन लोगों को एक एक हिस्सा मिला। तो इनका अनुपात बताइए। कितना आसान है ना? इनका अनुपात कितना है? 140 और 160। नाम किसका है पहले? सालू का। तो सालू को भाई साहब मिला 140 और रेसू को कितना मिला? 160। अनुपात बताना है। इन दोनों का एचसीएफ लेकर के इनको डिवाइड कर दो, बात खत्म। देखो एक तरीका तो यह है, पहले आप ज़ीरो से ज़ीरो निपटा दीजिए तो चौदह और सोलह बचेगा। दो से डिवाइड कर सकते हैं इसको तो सात आएगा आठ, यानी सात अनुपात आठ क्या होगा, इनका अनुपात होगा। अगर ऑप्शन की बात करें तो दो में सी सही है, है ना? बढ़िया। अगला चलो तीन नंबर। कह रहा कि 160 रुपए को पंकज तथा माही में 90 और 70 रुपए में बांटा गया, तो इनका अनुपात क्या होगा? यानी पी मतलब पंकज, यम मतलब माही। 90 तथा 70, यहाँ क्या है 90, यहाँ क्या है 70, पंकज को 90, माही को 70। अनुपात ज्ञात करना है, क्या करना है? रेशियो निकालना है। ज़ीरो से ज़ीरो डिवाइड कर दो, नौ और सात का अनुपात आएगा। क्या आएगा? नौ और सात का अनुपात आएगा। ये जीरो लेवल वाली मैथ्स है ना, बिल्कुल बेसिक वाली। अगर आप एक महीना में पूरा संपूर्ण गणित पढ़ना चाहते हैं एनसीईआरटी, तो आप इस डिटेल को ध्यान से पढ़ सकते हैं। इसमें आपको और भी बहुत सारे फीचर मिलेंगे कोर्स में। एक लाइन में समझ लीजिए कि अगर आपको गणित सीखना है तो गणित सीखने वाली वो सारी चीजें हम इसमें उपलब्ध कराएँगे जो आपको चाहिए। गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए और एक बार ट्राई करिए। अगला देखिए क्या कह रहा है, एक घंटे दस मिनट तथा पचास मिनट का अनुपात बताइए क्या है। टाइम एक घंटे दस मिनट। देखो यहाँ पे समझना पहले, एक घंटे दस मिनट और अगला क्या है, मिनट में ही है। एक घंटे टेन मिनट और अगली पार्टी सिर्फ और सिर्फ पचास मिनट है। भाई साहब इन दोनों को हम मिनट में चेंज कर सकते हैं। अगर हम घंटे में बदलेंगे तो दशमलव में आ जाएगा, तो मिनट में चेंज करेंगे तो ये सत्तर मिनट हो जाएगा। तुम्हें पता है कि नहीं बताओ भाई साहब? एक घंटे में साठ मिनट और दस मिनट वो सत्तर मिनट हो जाएगा। तो इनका अनुपात निकालोगे तो सत्तर और पचास आएगा। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल करोगे, सात और पाँच का अनुपात बनेगा। बोलो हाँ बनेगा, ठीक है, कोई दिक्कत ना किसी को। बढ़िया, चलिए फटाफट छापिए। हो गया, चलो ठीक है, डन।
अगला पाँच नंबर बताइए, कह रहा है कि पच्चीस मिनट तथा एक घंटे पंद्रह मिनट में अनुपात बताइए। जल्दी करिए, जल्दबाजी नहीं। पाँच नंबर है, आसान है ना। पच्चीस मिनट तथा एक घंटे पंद्रह मिनट, देखो पच्चीस मिनट तो ये ठीक है अपनी जगह, एक घंटे पंद्रह मिनट उसको ऑलरेडी आप बदल लो मिनट में, एक घंटे में साठ मिनट पंद्रह मिनट, वो साठ और पंद्रह हो जाएगा पचहत्तर, तो इतना बनेगा ना ये, यानी आपका बन रहा है ट्वेंटी फाइव और रेशियो सेवेंटी फाइव। इनको आप डिवाइड करोगे, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस तीन पचहत्तर, वन और थ्री का रेशियो बनेगा। इसी तरीके से आप सारा कर लेंगे, कोई डाउट है मुझे बताएंगे, बाकी के सवाल होमवर्क करेंगे, आपको नहीं आएगा इसको मैं अगली वीडियो में बता दूंगा सिक्सटी नाइन नंबर में, ठीक है। इसी सीरीज को आप फॉलो करते रहिए, यूट्यूब में आप टोटली फ्री सीख सकते हैं, बशर्ते इसमें टाइम थोड़ा लंबा लग जाएगा क्योंकि क्लासें छोटी-छोटी चलती हैं। लेकिन अगर आप वहीं आके एप्लीकेशन का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको बड़ी-बड़ी क्लासें और इकट्ठा मिल जाती हैं और आप प्यार से अच्छे से ढंग से पढ़ सकते हैं। ज्वाइन करने के बाद डायरेक्टली आप डाउट्स वगैरह भी हमसे क्लियर कर सकते हैं हमारे व्हाट्सअप नंबर पर, और ना ज्वाइन करने पर आप वीडियो में कमेंट करेंगे तो वहाँ पे हमारी टीम के द्वारा रिप्लाई किया जाता है। बस इतना सा अंतर है, ठीक है। जय हिंद साथियों, मिलेंगे फिर अगले क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहें और वीडियो को, इस सेशन को लाइक करके जाएं।